Hello traders, welcome to our YouTube channel. Traders, आज का वीडियो में हम लोग जानेंगे fibonacci को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं और इन्वेस्टिंग करें, आप ऑप्शन बाइंग करें, ऑप्शन सेलिंग करें, किसी भी सेगमेंट पे आप काम करें, ये fibonacci टूल आपको कैसे हेल्प करेगा आपका ट्रेड करने लेने के लिए। सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा जो ये fibonacci इनोवेट कौन किया था, तब ये इनोवेट हुआ था। ये जो fibonacci टूल्स को इनोवेट किया था एक मैथमेटिशियन, बहुत मतलब गणित में बहुत पारदर्शी है, एकदम एक्सेलेंट नॉलेज है, उसने ये इनोवेट किया था। उसका नाम है लियोनार्डो fibonacci. और कब ये इनोवेट हुआ था? ये इनोवेट हुआ था थर्टीन सेंचुरी में। अभी ये fibonacci जो है, सीक्वेंस जो है, ये क्या होता है, दुनिया में जो भी आपको ह्यूमन बॉडी हो जाए, प्लांट हो जाए, ट्री हो जाए और आपका यूनिवर्सल, सब में आपको ये fibonacci सीक्वेंस जो है आपको देखने को मिलता है। अभी fibonacci बनता कैसे है, इसका जो मैथ कैलकुलेशन है वो मैं आपको थोड़ा सा बताने का कोशिश कर रहा हूँ। इसका मेन जो आपको देखने को मिलता है जीरो और वन। अब जीरो और वन इसको आप प्लस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, वन। वो उसके बाद लास्ट दो डिजिट जो है वो दो डिजिट का आप प्लस करोगे वो सीक्वेंस हिसाब से बढ़ते चला जाता है। जैसे आप देखोगे जीरो और वन को प्लस किया आपने, कितना मिला आपको, वन मिला। वन और वन को लास्ट दो डिजिट को आप प्लस करोगे तो कितना मिल रहा है, टू मिल रहा है। टू और वन को आप प्लस करोगे तो कितना मिल रहा है, थ्री मिल रहा है। थ्री और टू को आप प्लस करोगे तो कितना मिल रहा है, फाइव मिल रहा है। फाइव और थ्री को आप प्लस करोगे तो कितना मिलेगा, एट मिलेगा। एट और फाइव को प्लस करोगे तो आपको थर्टीन मिलेगा। थर्टीन प्लस एट करोगे तो आपको ट्वेंटी वन मिलेगा। ट्वेंटी वन प्लस थर्टीन करोगे तो आपको मिलेगा थर्टी फोर। ये जब आप एक सीक्वेंस के अंदर बैठाओगे तो वो कहीं ना कहीं एक स्पाइरल जैसे आपको देखने को मिलता है। ये सबको क्या बोलता है, गोल्डन रेशियो। ये इस चीज आपको fibonacci को अंदर भी देखने को मिलता है। तो अभी हम लोग जानेंगे ये जो fibonacci का गोल्डन रेशियो है इसको हम trading के लिए कैसे इनिशिएट करेंगे। अभी ये देखा जो जब देखा गया ये fibonacci जो स्क्वायर है जो आपको सारे नेचर के अंदर देखने को मिला, तब ट्रेडर भी सोचा था इसको क्यों ना हम trading के अंदर भी अप्लाई करें। जब इसको trading के अंदर अप्लाई करके देखा तो देखा वाह, बहुत अच्छा एक रिजल्ट देखने को मिल रहा है। उसके बाद क्या हुआ, ट्रेडर भी अपने trading के लिए ये fibonacci retracement tool को यूज करना स्टार्ट किया है। चलिए अभी चार्ट पे चलते हैं। चार्ट पे जाके मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको अप्लाई करना है, A point to B point कैसे आप कनेक्ट करोगे, कहाँ पे आगे आ गया तो किस हिसाब से ये रिट्रेसमेंट होता है, ये सारे चीज हम लोग जानेंगे। इंट्राडे भी कैसे यूज करना है वो चीज भी मैं आपको बताऊंगा, उसके साथ साथ इन्वेस्टिंग के लिए भी कैसे यूज करना है ये चीज भी मैं आपको इस वीडियो में फुल्ली कवर करने वाला हूं। चलिए अभी स्क्रीन पे चलते। देखोगे अभी हम स्क्रीन पे आ चुका है और ये टूल आपको ट्रेडिंग व्यू के अंदर कहाँ में मिलेगा, ये थर्ड पॉइंट पे जाओगे तो ये थर्ड पॉइंट पे देखोगे फिबोना फिब retracement tool. देखो कि अभी हम ट्रेडिंग व्यू का चार्ट में आ चुके हैं। ट्रेडिंग व्यू का चार्ट में जाओगे, ये वाले जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन के अंदर जाओगे तो आपको यहाँ पे fibonacci टूल जो है, इस टूल को आपको देखने को मिलेगा। Fibonacci retracement tool, इसको यूज कैसे करना है, जब मार्केट के अंदर एक स्विंग लो मिलेगा, एक स्विंग हाई मिलेगा, तो हम क्या करेंगे, स्विंग लो को हम पकड़ लेंगे ए पॉइंट और स्विंग हाई को हम पकड़ लेंगे बी पॉइंट। तो हमको क्या करना है, स्विंग लो से ए पॉइंट से बी पॉइंट तक हम लोग क्या करेंगे, इसको ड्रॉ करेंगे। मतलब यहाँ पे लो पॉइंट पे पकड़ लिया ए पॉइंट, ये हाई जो है इसको हम पकड़ लिया बी पॉइंट, तो यहाँ से हम ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे जाके आपको levels आपको देखने को मिल रहा है। ये levels क्या है, ये सारे है गोल्डन रेशियो। इसको क्या बोलते हैं, गोल्डन रेशियो। जैसे 0.23, इसको जैसे हमने आपको एक्सप्लेन किया था उसी हिसाब से ये निकलता है। मतलब 21 डिवाइडेड बाई 89 करोगे तो आपको ये वाला मिलेगा 0.23, 236। आप उसके बाद पकड़ के चलो, ये एक गोल्डन रेशियो है 0.38, उसके बाद 0.5, 0.61। ये सारे क्या होता है, गोल्डन रेशियो। मतलब आपको ये समझने का कोशिश करना पड़ेगा जो मार्केट के अंदर क्या ट्रेंड चेंज हो रहा है, क्या ये ओनली रिट्रेसमेंट है। आप मान के चलो कोई स्टॉक है, कोई ऑप्शन है, कोई इंडेक्स है, उसमें आप मान के चलो ये मोमेंटम हो चुका है, ये मोमेंटम हो चुका है, तो आप क्या करोगे, आप सोचोगे थोड़ा सा रिट्रेसमेंट का इंतजार करने से अच्छा होगा तो हमको अच्छा प्राइस पे मिलेगा। तो ये रिट्रेसमेंट कहाँ तक होगा, कि ये रिट्रेसमेंट है क्या ये ट्रेंड चेंज है, ये आपको आइडेंटिफाई करने के लिए fibonacci retracement का जरूरत होता है। तो हम क्या करेंगे, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक हमने कनेक्ट किया। जो भी ट्रेडर यहाँ पे लेने का सोचा था लेकिन नहीं ले पाया है, प्राइस तो ऊपर चला गया, यहाँ तक पहुंच गया, तो उसने क्या करेगा, थोड़ा सा इंतजार करेगा fibonacci को लगा के। fibonacci को लगा के क्या इंतजार करेगा, देखेगा यहाँ पे जब ओपन हुआ था यहाँ से ऊपर गया, मार्केट रिट्रेसमेंट किया, कहाँ तक रिट्रेसमेंट किया, लगभग लगभग 0.38% तक मार्केट ने रिट्रेसमेंट किया। उसके बाद जाके देखोगे अगेन अपर साइड मोमेंटम मिल गया। उसके बाद मान के चलो ये मोमेंटम भी कैच नहीं कर पाए, यहां से यहां तक मोमेंटम अगेन हो चुका है, तो यहां पे भी जाके देखोगे आप क्या किया, ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक, मतलब स्विंग लो से लेके स्विंग हाई तक आप fibonacci ड्रॉ किया। यहाँ पे जो रिवर्सल देखो मिला है, रिट्रेसमेंट जो हुआ कहां तक हुआ, 0.23% तक रिट्रेसमेंट हुआ। उसके बाद मान के चलो अगेन आपने यहाँ पे नहीं ले पाया, तो आप अगेन क्या करोगे, रिट्रेसमेंट का इंतजार करोगे। तब आप fibonacci कहाँ लगाओगे, इस लेवल से लेके ये जो लेवल से इस लेवल से लेके अब ये लेवल्स तक आप अगेन Fibonacci लगाओगे। तो यहाँ पे जो रिट्रेसमेंट हुआ था कहाँ तक हुआ था, यहाँ पे रिट्रेसमेंट देखोगे 0.5 लेवल तक रिट्रेसमेंट हुआ, क्योंकि ये सारे जो लेवल्स है 0.23, 0.38, 0.5, 0.61, ये सारे क्या होता है, गोल्डन रेशियो होता है Fibonacci का। Fibonacci का क्या होता है, गोल्डन रेशियो। उसके बाद देखोगे मार्केट क्या किया, यहां से जाके अगेन एक अपर साइड मोमेंटम देखने को मिला था। तो आप क्या करोगे, ये ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट और स्विंग लो से लेके स्विंग हाई तक आप लगाओगे। यहाँ पे भी रिट्रेसमेंट कहाँ तक हो गया, देखो 0.61 तक, 0.61 तक लगभग लगभग रिट्रेसमेंट हुआ। तो आपको एक चीज समझ में आ रहा है, जो BANK NIFTY हो जाए, कोई भी स्टॉक हो जाए, रिट्रेसमेंट करके ही जाता है। अभी उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, मान के चलो ये रिट्रेसमेंट नहीं हो रहा है, ट्रेंड चेंज हो रहा है, उसको आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे, उसको आप कैसे विचार करोगे, नहीं यार ये तो ट्रेंड चेंज नहीं है, ये तो एक ये रिट्रेसमेंट नहीं है, ये ट्रेंड चेंज हो सकता है। जैसे यहां पे जाके देखोगे, यहां से आप यहां तक आप Fibonacci लगाओगे, ठीक है, यहां से आप यहां तक Fibonacci लगाया और देखोगे उसके बाद जो रिट्रेसमेंट कर रहे थे, रिट्रेसमेंट करने के बाद देखोगे मार्केट क्या किया, 0.61 का नीचे भी मार्केट आ गया। तो जब 0.61 का नीचे आ जाएगा मार्केट, तब आपको सोचना पड़ेगा ये रिट्रेसमेंट नहीं है, ये कहीं ना कहीं ट्रेंड चेंज है। तो यहाँ पे ए पॉइंट, यहाँ पे बी पॉइंट तक आपने लगाया और देखोगे 0.61 का नीचे कैंडल क्लोज कर दिया, तो आपको समझना पड़ेगा यहाँ से ऐसे रिट्रेसमेंट नहीं होगा, यहाँ से मार्केट क्या करेगा, एक ट्रेंड चेंज करेगा, down time down side trend पे कंटिन्यू करेगा। अभी आपको देखना है डाउन साइड तो आपको कंफर्म हो गया, अभी यहाँ पे भी आपको रिट्रेसमेंट आप चेक कर सकते हो। जैसे ये स्विंग हाई से लेके आप ये स्विंग लो तक आप मारोगे तो यहाँ पे जाके देखोगे मार्केट क्या किया, यहाँ पे भी जाके देखोगे मार्केट यहाँ से आप ये लेवल से आप पकड़ लो, ये लेवल से आप पकड़ लो, यहाँ से ये स्विंग हाई से, ये स्विंग हाई से लेके ये स्विंग लो तक आप पकड़ोगे तो यहाँ पे जाके देखोगे ये जो बार रिट्रेसमेंट हो रहा है यहाँ पे कहाँ पे जा रहा है, 0.61% है। मान के चलो ये 0.61 के ऊपर जाके क्लोज कर देता तो ये क्या हो जाता, ये रिट्रेसमेंट तब नहीं होता, ये हो जाता है ट्रेंड चेंज। I hope आपको समझ में आया। ये चीज आप ऑप्शन पे भी यूज कर सकते हो। जैसे पकड़ के चलो आप ये ऑप्शन का चार्ट हमने खोल लिया है, BANK NIFTY का 51,600 का हमने पुट का चार्ट ओपन किया। यहाँ पे जाके आप देखोगे मार्केट के अंदर सुबह से आप देखोगे तो यहाँ से देखोगे मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहे थे, यहाँ से देखोगे यहाँ से ऊपर गया है और यहाँ पे 0.5 से लेके फिर ऊपर चला गया। अब यहाँ से आप ये पॉइंट पकड़ोगे, यहाँ पे बी पॉइंट पकड़ोगे, यहाँ पे जाके ए पॉइंट पकड़ोगे और यहाँ से हाई पे बी पॉइंट पकड़ोगे तो यहाँ पे 0.31 परसेंटेज का रिट्रेसमेंट हुआ। लेकिन ये क्या हो रहा है रिट्रेसमेंट। अभी ट्रेंड चेंज हो रहा है, कैसे पता करेंगे? जो यहाँ से देखोगे मोमेंटम आया था और यहाँ से यहाँ तक जो मोमेंटम आया है, उसके बाद देखोगे मार्केट के अंदर क्या हो गया, मार्केट के अंदर 0.61 levels को भी ऑप्शन का चार्ट ने ब्रेक कर दिया। तो आप इसको नहीं पकड़ सकते हो जो यहाँ पे रिट्रेसमेंट होगा, ये रिट्रेसमेंट नहीं बोलते इसको। इसको जब 0.61 का नीचे भी जब आ जाएगा तब आपको समझना पड़ेगा ये जो ट्रेंड है ऑप्शन का वो ट्रेंड और अपर साइड का नहीं है, तो यहाँ पे जाके हम बाई नहीं कर सकते। हम 0.61 का नीचे कैंडल क्लोज मिल गया तो मार्केट के अंदर ट्रेंड चेंज हो चुका है, तब हम और कॉल साइड नहीं जा सकता है हमको, सॉरी हाँ, तब हमको और पुट साइड नहीं जा सकता है, तब हमको कॉल साइड में जाना पड़ेगा। ये एक्चुअल fibonacci का लॉजिक है। Fibonacci इस हिसाब से आप ऑप्शन के अंदर, स्टॉक के अंदर, इंडेक्स के अंदर, किसी में भी आप इंट्राडे करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए आप यूज कर सकते हो। आई होप इस वीडियो पे बहुत कुछ आपको सीखने को मिला है। सीखने को मिला है तो जरूर लाइक कर लेना, और आप चाहो तो trading स्टार्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे ब्रोकर का लिंक डाला हुआ है अकाउंट ओपन करने के लिए, आप वहां पे जाके आप अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।